नमस्कार, Himachal Abhi Abhi के रेडियो बुलेटिन के साथ मैं राजेश कुमार। पेश हैं अभी तक के समाचार। पुलिस कांस्टेबल भर्ती पेपर लीक मामले की सीबीआई करेगी जांच, सीएम जयराम ने किया ऐलान। बॉम्बे हाई कोर्ट के वरिष्ठतम न्यायाधीश सैयद बनेंगे हिमाचल हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश। हिमाचल में भरे जाएंगे डॉक्टरों के 138 पद, हेल्थ डिपार्टमेंट को वित्त विभाग से मिली मंजूरी। जल्द होंगे walk in interview. Himachal BJP नेता लेते हैं रिश्वत, शिमला में बोले मनीष सिसोदिया। एक मंत्री के बेटे की 10-10 रिसेप्शन पर उठाए सवाल। एचआरटीसी कर्मचारियों की गेट मीटिंग, बोले नया कुछ नहीं मांग रहे, 5 साल से भत्ते नहीं मिल पाए, उन्हें दे सरकार। किन्नौर में 13 वर्षीय किशोरी की हत्या, बेड बॉक्स में मिला शव, आरोपी दिल्ली से पकड़ा। हिमाचल में 4 दिनों तक कई भागों में खराब रहेगा मौसम, ओलावृष्टि और अंधड़ चलने का येलो अलर्ट। अब समाचार विस्तार से।
आपके स्वास्थ्य का प्रहरी Shri Balaji hospital, Kangra, Himachal.
Himachal Pradesh police constable भर्ती पेपर लीक मामले की जांच को लेकर प्रदेश सरकार ने बड़ा फैसला किया। पेपर लीक मामले की जांच अब सीबीआई करेगी। मंगलवार को सीएम जयराम ठाकुर ने यह जानकारी दी। उन्होंने कहा कि सरकार ने पेपर लीक मामले की जांच सीबीआई को सौंपने का फैसला किया है। जहां तक पुलिस की संलिप्तता की बात है तो इस पर कुछ नहीं कहा जा सकता। सीबीआई की जांच से सारी बातें सामने आएंगी। एसआईटी जांच में बहुत से तथ्य सामने आए हैं। सही मायने में पेपर लीक हुआ था। 8.49 लाख नकदी भी एजेंट से मिली है। मूल प्रमाण पत्र, स्विफ्ट कार, 15 फोन और एक लैपटॉप भी कब्जे में लिया गया है। सोमवार को यूपी और बिहार से 2 लोगों को गिरफ्तार किया गया है। सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम ने 5 न्यायाधीशों की उच्च न्यायालयों की मुख्य न्यायाधीश के रूप में पदोन्नति की सिफारिश की है। बॉम्बे हाई कोर्ट के वरिष्ठतम न्यायाधीश अमजद ए सैयद को Himachal Pradesh उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में पदोन्नति की सिफारिश की गई है। वर्तमान में justice Amjad A Syed Bombay high court के वरिष्ठतम न्यायाधीश के रूप में कार्यरत हैं। 21 जनवरी 1961 को जन्मे न्यायाधीश सैयद ने 1984 में बॉम्बे यूनिवर्सिटी से कानून में स्नातक की उपाधि प्राप्त की थी। वह बॉम्बे हाईकोर्ट में सहायक सरकारी वकील रहे। 25 मई को हिमाचल हाईकोर्ट के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश मोहम्मद रफ़ीक 62 वर्ष की आयु पूरी होने पर सेवानिवृत्त हो रहे हैं।
हिमाचल में स्वास्थ्य सेवाओं को और मजबूत करने के लिए स्वास्थ्य विभाग जल्द डॉक्टरों के 138 पदों को भरेगा। वित्त विभाग से स्वास्थ्य विभाग को डॉक्टरों के इन नए पदों को भरने की मंजूरी मिल चुकी है। वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से डॉक्टरों के पदों को भरा जाएगा। वॉक इन इंटरव्यू के लिए विभाग जल्द शेड्यूल जारी करेगा। सीएम जयराम ठाकुर ने अपने बजट भाषण में प्रदेश में डॉक्टर के 500 नए पद भरने की घोषणा की थी, जिसके चलते अभी पहले चरण में 138 पदों को भरा जा रहा है। इन नए डॉक्टरों की नियुक्ति को लेकर विभाग ने योजना भी तैयार कर दी है। दिल्ली के डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया ने जयराम सरकार के एक मंत्री पर तीखा हमला किया। उन्होंने कहा कि कुछ दिन पहले मंत्री के बेटे की शादी हुई। मंत्री बनने से पहले तक वह 2 कमरों के मकान में रहता था। मंत्री बनने के बाद बेटे की शादी की दिल्ली से लेकर शिमला तक 10-10 बड़ी रिसेप्शन दी जाती हैं। उन्होंने सवाल किया कि मंत्री के पास इतना पैसा कहां से आया। सिसोदिया ने कहा, हिमाचल में थोक में उद्योग स्थापित किए गए, लेकिन प्रदेश का विकास नहीं हुआ, क्योंकि उद्योगों का पैसा यदि प्रदेश के विकास पे खर्च किया होता तो सरकार के पास आज स्कूल खोलने के लिए बजट की कमी नहीं होती। उन्होंने आरोप लगाया कि उद्योगों का पैसा बीजेपी नेता ले गए हैं। शेष समाचार ब्रेक के बाद।
आपके स्वास्थ्य का प्रहरी श्री बालाजी हॉस्पिटल, कांगड़ा, हिमाचल।
हिमाचल पथ परिवहन निगम के कर्मचारी नेताओं ने कहा कि जिस निगम में वह नौकरी करके बच्चों को पाल रहे हैं उसे घाटे में नहीं देखना चाहते। सरकार या निगम प्रबंधन से ये कर्मचारी नया कुछ नहीं मांग रहे। जो 5 साल से नहीं मिल पाया उन देय भत्तों को ही मांगा जा रहा है, लेकिन उसे भी देने में आनाकानी की जा रही है। हमीरपुर में वर्कशॉप के बाहर भोजन अवकाश के दौरान ड्राइवर यूनियन से जुड़े कर्मचारियों ने गेट मीटिंग की और मांग उठाई कि 19 तारीख तक उनकी सभी मांगों को पूरा कर लिया जाए। Himachal Pradesh के किन्नौर जिले के भावानगर में 13 वर्षीय नेपाली मूल की किशोरी की हत्या का मामला सामने आया। लड़की का शव बंद कमरे में बेड बॉक्स में मिला। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए आईजीएमसी शिमला भेज दिया। 14 मई की रात को किशोरी की मां ने नज़दीकी पुलिस थाना भावानगर में पहुंचकर पड़ोस में रहने वाले सिक्किम के एक व्यापारी पर शक जाहिर करते हुए अपहरण का मामला दर्ज कराया था। वारदात के बाद आरोपी को भावानगर पुलिस ने दिल्ली पुलिस की मदद से दिल्ली से गिरफ्तार किया। आरोपी ने पुलिस पूछताछ के दौरान हत्या को अंजाम देने की बात को कबूल किया है। Himachal Pradesh के कई भागों में मौसम खराब रहने के आसार हैं। मौसम विज्ञान केंद्र शिमला के अनुसार प्रदेश के मध्य और उच्च पर्वतीय कुछ भागों में 18 से 21 मई बारिश अंधड़ चलने के आसार हैं। वहीं मैदानी भागों में 18 और 19 मई को मौसम साफ रहेगा। 20 और 1 मई को कई मैदानी, मध्य, उच्च पर्वतीय कई भागों में अंधड़ ओलावृष्टि का येलो अलर्ट जारी किया गया है।
इस दौरान 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलने की संभावना है। आज भी कई भागों में अंधड़ और ओलावृष्टि का येलो अलर्ट जारी किया गया है। अगले कुछ घंटों के दौरान शिमला, सिरमौर, चंबा, मंडी और कुल्लू जिले के कुछ भागों में बारिश के साथ ओलावृष्टि और अंधड़ चलने की संभावना जताई गई है। वहीं रामपुर में अंधड़ से पलम की फसल को काफी ज्यादा नुकसान पहुंचा है। इसके साथ ही समाचार हुए समाप्त। नमस्कार।